आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो एवरीवन तो हमारा आज का प्रश्न है, दो संख्याओं का LCM उनके HCF का 28 गुणा है। HCF और LCM का योगफल 1740 है। यदि उनमें से एक संख्या 240 है तो दूसरी संख्या क्या है? तो हमारे पास जो विकल्प दिए हैं वे इस प्रकार हैं। पहला विकल्प है 420, दूसरा विकल्प है 640, तीसरा विकल्प है 820 और चौथा विकल्प है 1040। तो आइए अब हम इस प्रश्न को हल करते हैं। जैसा कि हमें कहा गया है कि LCM जो है वो HCF का 28 गुणा है, तो हम इसको लिख सकते हैं 28 गुणा HCF। अब हमारे पास जो पहली संख्या है वो हमारे पास 240 के बराबर दी गई है, तो पहली संख्या बराबर है 240 और हमें दूसरी संख्या ज्ञात करनी है। हमें प्रश्न में एक और चीज़ कहा गया है कि HCF प्लस LCM जो है वो 1740 के बराबर है। तो सबसे पहले हम ये मान लेते हैं, माना HCF बराबर है x के, तो LCM उसका 28 गुना है, तो LCM बराबर हो जाएगा 28 इंटू एक्स के बराबर। अब हम इस वैल्यू को यहाँ पर पुट कर सकते हैं, तो हमारे पास आएगा x जमा 28x बराबर है 1740। 28 और x ये बन जाएंगे 29x बराबर है 1740 और x बराबर है 1740 बटा उनतीस। अब हम इसको हल करते हैं तो हमारे पास आएगा x बराबर है 60। तो हमारे पास जो HCF की वैल्यू है वो 60 के बराबर है। HCF बराबर है 60, तो LCM किसके बराबर होगा? LCM बराबर है 60 गुणा 28, जो कि बराबर होगा 1680 के। अब हम जैसा कि जानते हैं हमारे पास एक सूत्र होता है, LCM गुणा HCF बराबर है पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या, पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या। तो हमारे पास जो पहली संख्या दी गई है वो 240 के बराबर है, तो हम यहाँ पे सबसे पहले LCM लिखते हैं जो कि 1680 गुणा HCF जो कि 60 के बराबर है। पहली संख्या 240 के बराबर है और दूसरी संख्या हमें निकालनी है, तो हमारे पास जो दूसरी संख्या है वो बराबर होगी 1680 गुणा 60 बटे 240। अब हम इसको हल करते हैं तो हमारे पास आता है 60 से 240 को कट किया तो यहाँ पे 4 आएगा, चार चौके सोलह, चार दूने आठ, जीरो। तो हमारे पास जो दूसरी संख्या है वो आती है 420।
अब जैसा कि हम विकल्प में देख सकते हैं कि हमारा कौन सा विकल्प सही है, तो हमारा विकल्प जो एक है वो बिल्कुल सही है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।